पुलिस को लेकर लोगों की जो अमूमन राय है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, क्योंकि पुलिस के जो कारनामे जब जनता के लोगों के सामने आते हैं तो पुलिस को लेकर वाकई एक घृणा सी पैदा होती है। आज की जो मैं कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ, 15-16 मार्च की रात की बात है, लगभग ढाई बजे के आसपास एक व्यक्ति जिसका नाम राजेश मुंडा है, उसको घटना स्थल पर लेके जा रहे थे। 15-16 मार्च की रात लगभग ढाई बजे, तो सोच के देखिए रात में कोई किसी को घटना स्थल पर लेके जाएगा। पुलिस कहती है कि भागने की कोशिश कर रहा था, उसको गोली मार दी, मर गया, यानी कि एनकाउंटर। खुद अधिकारी भी मानते हैं कि जो एनकाउंटर होते हैं वो 99.99% ऐसे ही होते हैं। मगर आज की जो घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, इस घटना में एक व्यक्ति का जो एनकाउंटर होता है और दूसरे व्यक्ति का जो एनकाउंटर होता है, उसको सुनने के बाद आपको लगेगा कि असम की पुलिस ने तो सैल्यूट का काम किया है, पुलिस को तो ऐसे करते रहना चाहिए, ऐसी गलती तो उसकी बार-बार माफ़ कर देनी चाहिए। शायद आपके मन में भी कुछ इसी तरह की बात आएगी, मगर कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस एनकाउंटर पर सवाल भी खड़े करेंगे। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, ये सच्ची घटना है। असम का एक ज़िला है गुवाहाटी और गुवाहाटी का एक इलाका है गरीगांव। दरअसल एक लड़का जो कि एक स्कूल में पढ़ता है, ग्यारहवीं या बारहवीं क्लास के आसपास का रहा होगा, उम्र उसकी लगभग 20 साल के आसपास। उसी के साथ 10वीं क्लास में पढ़ने वाली एक लड़की, जो अखबार या मीडिया रिपोर्ट कहती हैं कि ये दोनों एक दूसरे को प्यार करते थे, मगर 16 फरवरी 2022 को वो लड़का उस लड़की को, जो कि 10वीं क्लास में पढ़ती, जिसकी उम्र अभी लगभग 16 साल के आसपास रही होगी, उस लड़की को वो अपने दोस्त के कमरे पे लेके जाता है और वहां ले जाने के बाद उस लड़की के साथ वो गलत काम करता है। जिस दोस्त के साथ, जिस दोस्त के घर पर वो लेके जाता है, वो दोस्त उस लड़के का और उस लड़की का एक वीडियो अपने मोबाइल में बना लेता है। ये लड़का नहीं जानता था, जिसका नाम है विकी अली। विकी अली बिल्कुल भी नहीं जानता था कि उसके दोस्त ने ऐसा कुछ वीडियो भी उतार लिया है। लड़की अपने घर चले जाती है और जब लड़की घर चली जाती है तो उसका दोस्त उससे कहता है कि मैंने तुम्हारा वीडियो बना लिया था, मुझे भी इस लड़की से एक बार मिलना है, यदि तुमने इस लड़की से मुलाकात नहीं कराई तो फिर मैं ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दूंगा। विकी अली बहुत दुविधा में फंस जाता है और उसने उस लड़की को 19 फरवरी 2022 को एक अदाबरी एक इलाका है, वहाँ के एक होटल में उस लड़की को बुला लिया जाता है। जब ये लड़की होटल में पहुंचती है तो पहले से ही वहाँ पर फैजुर अली, पूना अली, पिंकी, पिंकी नहीं पिंकू, राजा, चार दोस्त पहले से ही मौजूद थे और ये 16 साल की लड़की और उसका दोस्त यानी कि विक्की अली, ये पांच लोग मिलकर अब इस लड़की के साथ वैसे ही गलत काम करते हैं जैसे कि अभी 16 फरवरी को उसके दोस्त ने किया था। उस वीडियो को आधार बनाया गया और कहा गया कि यदि तुमने ये बात किसी से कही तो सोशल मीडिया पर यह पूरी घटना वायरल कर दी जाएगी। लड़की डरी हुई, सहमी हुई, कुछ कहती नहीं, अपने घर चले जाती है और घर रहती है। नॉर्मली कोई दिक्कत नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी, मगर इन पांचों ने अब उसका जब मन करता था उसको बुला लिया करते थे और उसके साथ वैसे ही गलत काम करते थे। सब कुछ उसके साथ गलत होता चला जाता है और वो लड़की इतना ज़्यादा भयभीत रहने लगी। उसको लगता था कि जिससे वो प्यार करती है वो उसको बचाएगा, उसने उसको बचाया नहीं, बल्कि उसके साथ वो अपने दोस्तों के साथ हो जाता है और वो गलत काम कराने लगता है। <clears throat> 8 मार्च को जब पूरा विश्व अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मना रहा था, तब उस दिन इस लड़की के माता और पिता दोनों को ही कुछ आभास होता है, कुछ एहसास होता है कि हमारी बेटी बहुत परेशान है, आखिरकार कुछ बात है। और वो बात क्या है, बस यही जानने के लिए उन्होंने अपनी बेटी को बड़े प्यार से पुचकारा, दुलारा और एक माँ बाप बनकर, उसका दोस्त बनकर उससे पूछा कि कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई ऐसी बात जो तुम्हारे अंदर हो और वो तुम बताना नहीं चाहती हो तो अपनी माँ से बताओ या मुझसे बताओ। अपने माँ बाप को देखकर लड़की फूट फूट कर रोने लगती है और उसके बाद वो अपनी माँ से कहती है कि माँ, मेरे साथ 16 फरवरी को ऐसा हुआ, फिर 19 फरवरी को हुआ, फिर उसके बाद में ऐसा कई बार हुआ। उन्होंने वीडियो बनाया हुआ है और उसको ब्लैकमेल कर रहे हैं उसके आधार पर। अब वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल भी कर दिया है। जब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होता है तब उस लड़की की चुप्पी टूटती है 8 मार्च 2022 को। उसके माँ बाप सीधे पहुंच जाते हैं पान बाजार महिला थाने और वहां जाकर शिकायत दर्ज करते हैं उन पांचों के खिलाफ, जिसमें विक्की अली है, फैजुर अली, पूना अली, पिंकू, राजा, पांचों के खिलाफ संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज होता है और पुलिस इन आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए लगातार दबिशें देनी शुरू कर देती है। मरी गांव का ये मामला बहुत ज़्यादा फेमस हो जाता है, मशहूर हो जाता है, क्योंकि लगातार सोशल मीडिया पर, लगातार अखबारों में आ रहा था कि एक बच्ची के साथ जिसकी उम्र अभी 16 साल है उसके साथ ऐसा गलत हो रहा है।
पुलिस पर दबाव बनने लगता है। पुलिस ने इनके परिवारों के लगभग सात लोगों को, सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया, हिरासत में ले लिया ताकि ये पांचों आरोपी पुलिस के हत्थे चढ़ जाएं। आखिरकार पुलिस को सफलता मिल जाती है और पुलिस ये जो आरोपी है विक्की अली, पंद्रह मार्च को कमरूप ग्रामीण जिले के पास से एक हाजो के पास है दम दमपुर पहाड़ी, वहां से इसको गिरफ्तार कर लिया जाता है और इससे पूछताछ की जाती है तो वो इधर उधर की बातें, हालांकि जब पुलिस ने वो वीडियो दिखाया तो वो यकीन हो जाता है कि हाँ, इसके साथ गलत हुआ है। पुलिस इसको लेके जाती है उस घटना स्थल पर। रात का समय था। हालांकि पुलिस ने इसको समझाने की कुछ कोशिश की कि ये अब अपना आप को सरेंडर कर दे, अब कोई ऐसा गलत काम ना करे, कानून जो भी सज़ा देगा सो देगा। लेकिन इस लड़के ने भी भागने की कोशिश की और जब ये भागने की कोशिश कर रहा है तो इसमें दो महिला पुलिस वाली घायल हो जाती हैं। फिर मजबूरी में पुलिस को गोली चलानी पड़ती है और जब गोली चलानी पड़ती है तो इसको एक के बाद एक चार गोलियां लगती हैं। ये गंभीर रूप से घायल होता है, उसको फिर मेडिकल कॉलेज में लेके जाया जाता है गुवाहाटी के, वहाँ इसका उपचार कराया जाता है, लेकिन डॉक्टर इसको मृत घोषित कर देते हैं, कहते हैं कि हम इसको बचा नहीं सके। अभी ये मामला सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से वायरल होता है कि अभी इसकी चर्चा ही हो रही थी कि पुलिस एक और एनकाउंटर कर देती है और वो दूसरा एनकाउंटर होता है उदलगिरी एक ज़िला है, उस ज़िले में 10 मार्च को एक सात साल की बच्ची के साथ धनसिटी टी एस्टेट में बलात्कार होता है। बलात्कार करने वाला कोई और नहीं था, राजेश मुंडा था। आखिरकार पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद उस व्यक्ति को हिरासत में ले लिया और उसको 15-16 मार्च की रात लगभग ढाई बजे के आसपास घटना स्थल का जब मुआयना कराने के लिए लेके जाते हैं तो वो भी पुलिस की जीप से कूदकर भागने की कोशिश कर रहा था। पुलिस ने जब उसको गोली मारी तो वो घटनास्थल पर ही ढेर हो जाता है। अब ये घटनास्थल पर ही ढेर हो जाता है तो ये मामला फिर सुर्खियां बन जाता है कि 24 घंटे में ही असम पुलिस ने दो एनकाउंटर कर दिए। ये बात सुनने के बाद लोगों को गुस्सा भी आता है, बट जब लोग इस घटना की प्रकृति में, नेचर में जाते हैं, जो उसकी घटना की गहराई में जाते हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं कि किसका एनकाउंटर हुआ, तो उनका जिन्होंने इस एक लड़की के साथ गलत काम किया, उसका वीडियो बनाया और वायरल कर दिया। किसका एनकाउंटर हुआ कि एक छोटी सी आठ साल की बच्ची जिसके साथ गंदा काम किया और उसको मार दिया, यानी कि राजेश मुंडा ने उसकी हत्या कर दी थी। पुलिस ने ये सही किया है या गलत किया है, ये कानून की भाषा है, कोर्ट की भाषा है, कोर्ट जाने अभी इस मामले में आगे और क्या कार्रवाई होनी है। मगर असम के डीजीपी ने साफ-साफ बोल दिया है कि जो भी गलत करेगा उसे किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा, अब चाहे वो विक्की अली हो या राजेश मुंडा हो।
दोनों तो मारे गए हैं, बाकी जो चार आरोपी हैं जो भी फरार हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए लगातार दबिशें दी जा रही हैं। पुलिस का दावा है कि जल्द से जल्द उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। यदि उन्होंने भी भागने की कोशिश की तो शायद उनका भी वही अंजाम होगा जो विक्की अली का हुआ है। दोस्तों, इस तरह के एनकाउंटर सुनने के बाद लगता है कि वाकई किसी बच्ची को कम से कम समय में अगर इंसाफ मिलता है तो वाकई अच्छा है, लेकिन ऐसा इंसाफ अगर कोर्ट के माध्यम से मिले, कम से कम समय में आरोपी को फांसी की सज़ा दी जाए तो शायद कानून पर लोगों का विश्वास भी बढ़ेगा। मगर ऐसे घटनाक्रम से शायद लोगों का एक जो पुलिस के प्रति सवाल खड़े करने वाली बात है वो लाजमी है, खड़े होंगे। न जाने कितने ऐसे केस हैं, कितने ऐसे मामले हैं जो सालों साल अदालत में चलते रहते हैं। इसीलिए जनता ऐसे पुलिस से ऐसी ही उम्मीद करती है कि जल्द से जल्द पीड़िताओं को न्याय दिया जाए। दोस्तों, इस कहानी को, इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। आप जहां भी रहें अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।